गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम क्लास टेंथ की हिंदी की वर्कशीट करेंगे सिक्सटी नाइन और आज की डेट है तेरह जनवरी। आज की हमारी वर्कशीट का टॉपिक है मानवीय करुणा की दिव्य चमक, जो हमारा चैप्टर है उसे हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखते हैं क्या क्या दिया गया है हमारी वर्कशीट में। ये गद्यांश दिया गया है एक, उसके बाद यहाँ पर हमारे पांच क्वेश्चन दिए गए हैं और दो यहाँ पर हमारी गतिविधियाँ दी गई हैं। तो इन सबको आज हम अपनी वर्कशीट में करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को। प्यारे बच्चों, पिछले कार्यपत्रक में हम सभी ने फादर कामिल बुल्के के व्यक्तित्व की एक झलक मात्र को जाना। ठीक है, जो पिछली वर्कशीट थी उसमें तो हमने केवल जो फादर कामिल बुल्के हैं उनके व्यक्तित्व को ही जाना था। आज हम उससे आगे पढ़ेंगे। संस्मरण विद्या के बारे में भी जानकारी प्राप्त हुई। अहिंदी भाषी होते हुए भी उनके हिंदी प्रेम के बारे में ज्ञात हुआ। बेल्जियम में जन्म होने के पश्चात भी भारत को कर्मभूमि बनाया। ऐसा जानकर हमें अपने देश भारत एवं उसकी हिंदी भाषा पर गर्व महसूस होता है। तो चलिए आज उससे आगे उनके व्यक्तित्व के कुछ और पहलुओं को विस्तार से जानते हैं। ठीक है, आज हम उससे आगे पढ़ेंगे जो हमने कल की वर्कशीट में पढ़ा था। फादर को याद करना एक उदास संगीत को सुनने जैसा है। उनको देखना करुणा के निर्मल जल में स्नान करने जैसा था। उनसे बात करना कर्म के संकल्प से भरना था। मुझे परिमल के वो दिन याद आते हैं जब हम सब एक परिवार की तरह रिश्ते में बंधे बंधे जैसे थे, जिसके बड़े फादर बुल्के थे। हमारे हंसी मजाक में वह निर्लिप्त शामिल रहते, हमारी गोष्ठियों में वह गंभीर बहस करते, हमारी रचनाओं पर बेबाक राय और सुझाव देते और हमारे घरों के किसी भी उत्सव संस्कार में वह बड़े भाई और पुरोहित के जैसे खड़े हो अपने आशीषों से भर देते। मुझे अपना बच्चा और फादर का उसके मुख में पहली बार अन्न डालना बेहद याद आता है। नीली आंखों की चमक में तैरता वात्सल्य भी जैसे उसकी ऊंचाई पर देवदारू की छाया में खड़ा हो। देवदारू मतलब जो देवदार का पेड़ होता है, उसकी छाया में खड़ा हो। कहाँ से शुरू करें? इलाहाबाद की सड़कों पर फादर की साइकिल चलती दिख रही है। वह हमारे पास आकर रुकती है, मुस्कुराते हुए उतरते हैं। देखिए देखिए, मैंने उसे पढ़ लिया है और मैं कहना चाहता हूँ, उनको क्रोध में कभी नहीं देखा, आवेश में देखा है और ममता तथा प्यार में लबालब झलकता महसूस किया है। अक्सर उन्हें देखकर लगता है कि बेल्जियम में इंजीनियरिंग के अंतिम वर्ष में पहुंचकर उनके मन में सन्यासी बनने की इच्छा जाग गई। कैसे जाग गई, जबकि घर भरा पूरा था, दो भाई, एक बहन, माँ, माता पिता सभी थे। तो ये हमारी वर्कशीट थी। अब इसके क्वेश्चन हैं, हम वो एक बार देख लेते हैं।
पहला क्वेश्चन है, फादर को याद करना किसके समान लगता था? तो इसका आंसर हो जाएगा, फादर को याद करना एक उदास संगीत को सुनने जैसा लगता था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, लेखक को सबसे ज़्यादा क्या याद आता है? तो इसका आंसर हो जाएगा, लेखक को अपना बच्चा और फादर का उसके मुख में पहली बार अन्न डालना सबसे ज़्यादा याद आता है। तीसरा क्वेश्चन है हमारा, फादर के परिवार में कौन कौन थे? फादर के परिवार में उनके माता पिता, दो भाई और एक बहन थी। चौथा क्वेश्चन है, प्यार में लबालब झलकना के आशय को अपने शब्दों में लिखिए। प्यार में लबाब लबाब झलकना का अर्थ है बेहद प्यार, प्रेम, स्नेह से भरा होना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फादर की उपस्थिति देवदारू की छाया जैसी क्यों लगती थी? तो इसका आंसर हम कुछ ऐसे लिखेंगे, फादर बुल्के एक बड़े भाई की तरह बेबाक राय, सुझाव और आशीष देते थे। उनके हृदय में हमेशा ममता झलकती थी। उनकी नीली आंखों की चमक में हमेशा वात्सल्य तैरता था, जैसे देवदार की छाया घनी होती है जिसे, जिससे थके हुए पथिक को आराम मिलता है, वैसे ही लेखक को फादर की उपस्थिति देवदारू की छाया जैसी लगती है। नेक्स्ट है हमारा, यह है गतिविधि। इसमें क्या कह रहा है, कार्यपत्रक से कठिन शब्द छांट कर लिखिए, उनका अर्थ भी पता लगाइए। जो कुछ कठिन शब्द हैं मैंने यहाँ पर लिखे हैं, अगर आपको भी कोई शब्द कठिन लगता है तो आप कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैं उसका अर्थ आपको बता दूंगा। करुणा, करुणा का मतलब अर्थ होता है दया या फिर रहम। दूसरा है निर्मल, निर्मल होता है साफ या स्वच्छ या पवित्र। फिर है निर्लिप्त, निर्लिप्त का अर्थ होता है लगाम न रख, लगाव न रखने वाला या संबंध विहीन या फिर सांसारिक मोह माया से दूर रहने वाला। फिर है वात्सल्य, वात्सल्य का मतलब होता है बच्चों के प्रति नैसर्गिक प्रेम या स्नेह करना, ठीक है, ये मतलब होता है वात्सल्य का। नेक्स्ट हमारा अब है सेकंड, यहाँ पर एक दूसरी गतिविधि दी गई है, इसे एक बार देख लेते हैं। क्रियाकलाप दो, मुझे परिमल के दिन याद आते हैं में परिमल शब्द पर जानकारी एकत्रित करके 80 से 100 शब्दों में एक अनुच्छेद लिखिए। तो कैसे लिखेंगे हम, परिमल क्या था, ठीक है, परिमल जो है इलाहाबाद की एक साहित्यिक संस्था थी जिसका गठन लेखक, फादर और उनके साथियों ने मिलकर किया था, जिसमें युवा और प्रसिद्ध साहित्य प्रेमी अपनी रचनाएं और विचार एक दूसरे के समक्ष रखते थे। लेखक को परिमल के दिन इसलिए याद आते हैं क्योंकि उसमें सभी एक पारिवारिक रिश्ते की तरह बंधे हुए थे और उसमें ज्येष्ठ फादर बुल्के ही थे, यानी सबसे बड़े कौन थे, फादर बुल्के ही थे। वो लेखक एवं अन्य साहित्यकारों के हंसी मजाक में शामिल होते थे, गोष्ठियों में गंभीर बहस करते थे और लेखक की रचनाओं पर बेबाक राय और सुझाव भी देते थे। ठीक है, तो ये हमारी आज की वर्कशीट हुई। आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। Thank you, thanks a lot.